Hello friends, welcome to all of you in my YouTube channel पढ़ाई विद पीके। तो दोस्तों, यदि आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं, फिर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, तो हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएँ, क्योंकि यहाँ पे हम आप सभी को पढ़ाने जा रहे हैं। आप सभी देख सकते हैं स्क्रीन पे Rakesh yadav sir की कंप्लीट एसएससी की अंकगणित। और आप सभी जानते हैं कि Rakesh yadav sir की यह बुक हर एक सबसे बेस्ट बुक है आपके कॉम्पिटिटिव मैथ्स के लिए। तो यदि आप यहाँ से अपनी तैयारी को कंप्लीट करते हैं तो आप एग्जाम्स में आसानी से और कम समय में अपने सवालों को सॉल्व कर पाएंगे। तो इसलिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। यहाँ पे हम आपको पूरी अंकगणित एसएससी की पूरी तैयारी यहाँ पे कराएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने सवाल नंबर पाँच तक कर लिया था। आज हम देखते हैं अपना सवाल नंबर छः। और अभी मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम्पल में यहाँ पे हर एक टाइप के क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो एक बार जब आप हर एक टाइप को सीख लेंगे तो फिर पूरी एक्सरसाइज को हम लोग कम समय में आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या दिया है। दिया है सत्तर का बीस प्रतिशत का पचास प्रतिशत का पचहत्तर प्रतिशत क्या है। तो देखिए सवाल देखने में को लग रहा है कि बहुत लेंदी सवाल है, लेकिन नहीं, यह सेकेंडों में बनने वाले सवाल हैं। पूछ देखिए कैसे, देखिए सत्तर दिए हैं तो आपको सत्तर लिख लेने हैं, ठीक है। देखिए बीस प्रतिशत दिए हैं तो बीस प्रतिशत भिन्न जानते हैं कि एक बटा पाँच होता है, पचास प्रतिशत का भिन्न एक बटा दो होता है, पचहत्तर प्रतिशत का भिन्न तीन बटा चार होता है। बस हो गया, इतना ही आसान था। आपसे सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे कि पाँच दूनी दस, दस से दस हो गया कैंसिल, तो ऊपर में सात तिया इक्कीस बटा चार, तो आंसर क्या आ गया इक्कीस बटा चार। तो देखिए कितना आसान सवाल था, कितने आसानी से इसके आंसर आ गए मात्र सेकेंडों में। लेकिन सवाल देखने से बहुत बड़े सवाल लगते हैं। यदि आप इन्हें लॉन्ग मेथड से बनाइएगा तो सत्तर गुने बीस बाई एक सौ गुने पचास बाई एक सौ गुने पचहत्तर बाई एक सौ, फिर आप काटने कूटने बहुत अधिक आपको लेट लग जाएगा। लेकिन इस मेथड से आप इसे सेकेंडों में बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अपने अगले सवाल को, यानी सवाल नंबर सात को। तो आप देख रहे हैं कि सवाल नंबर सात में क्या है, यदि P प्लस Q का बीस प्रतिशत बराबर P माइनस Q का चालीस प्रतिशत, तब P अनुपात Q क्या होगा। तो देखिए मैं इसे बनाने के यहाँ पे दो मेथड बताता हूँ। तो सबसे पहले जो परसेंटेज का मेथड है मैं उसे बताता हूँ। तो आपको क्या करना होता है, तो ऐसे सवाल में आपको यहाँ पे देखिए जो दिया है P प्लस Q, तो आपको उसे सॉल्व कर लेना है P प्लस Q। ये आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं, क्या दिए गए हैं P प्लस Q, यहाँ पे इस तरह से आपको दे दिए गए हैं, ठीक है। तो P प्लस Q का बीस प्रतिशत, तो बीस प्रतिशत आपको लिख देना है डायरेक्ट यहाँ पे बीस प्रतिशत।
ठीक है, ये बराबर दिया है आपका P माइनस क्यू का चालीस प्रतिशत, तो चालीस प्रतिशत आपको बराबर कर लेने हैं, ठीक है, तो यह आपका हो जाएगा। अब आप क्या कीजिएगा, तो देखिए प्रतिशत से प्रतिशत हमारे कैंसिल हो गए, बीस से इसे कैंसिल करेंगे तो ये दो बार में कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो इधर क्या हो गया, इधर P प्लस Q हो गए, तो इधर ही आपका हो गया P प्लस Q बराबर, इधर आपके क्या हो गया, दो से गुना हो जाएंगे तो दो P माइनस दो Q यहाँ पे हो गए, ठीक है। तो ये P प्लस Q और इधर हो गया दो P माइनस दो, देखिए दो P है, इधर से P आ जाएगा, इधर क्या हो जाएगा P बराबर हो जाएंगे आपके तीन Q। तो हमको P बाय Q बोला है निकालने के लिए, तो P बटे Q का मान कितना हो जाएगा, बोलेगा सर ये हो जाएगा हमारा तीन बटे एक, तो P बाय Q का मान आपका कितना आ गया, तीन बटे एक आ गया आपके आपका आंसर। तो यही हो जाएगा आपका आंसर। तो चलिए देखते हैं अपने अगले सवाल को, यानी सवाल नंबर सात को, ठीक है। चलिए तो यह भी देख लेते हैं कि इसे दूसरे प्रकार से किस प्रकार से हल किया जा सकता है। देखिए यह है हमारे P प्लस Q का बीस परसेंट, पी माइनस क्यू का चालीस परसेंट। देखिए मैं यहाँ पे P माइनस क्यू को इधर ले आता हूँ, क्या हो जाएंगे P प्लस Q भाटे में आ जाएंगे आपके P माइनस क्यू, ठीक है। इधर बराबर क्या बच गए, देखिए उधर बराबर आपके चालीस हैं, इधर चले गए आपके हो गए बीस, ठीक है। तो अब इसे कैंसिल करेंगे तो क्या हो जाएंगे, ऊपर में दो नीचे में एक। तो आप लोग कंपोनेंटो डिविडेंडो सीखे होंगे, क्या होता है, तो इसमें इसको जोड़ देते हैं तो इस तरह से इसका आंसर आ जाता है P बाय Q। कंपोनेंटो डिविडेंडो में क्या होता है कि इन दोनों को जोड़ देना होता है और डिविडेंडो में इसमें से इसको घटा देना होता है। तो ये आ जाएंगे आपके P प्लस क्यू, और इधर भी जोड़ेंगे तो दो प्लस एक तीन और दो माइनस एक तीन, तो यहाँ से भी P by Q equal to three minus one आ गए, ठीक है। यदि इस वीडियो का और एक्सप्लेनेशन जानना चाहते हैं इस मेथड का तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, तो मैं इसके लिए अलग से बताऊंगा। इसके लिए कम से कम पंद्रह मिनट का वीडियो बनाना पड़ेगा, तब आपको ये मेथड अच्छे से समझ में आएगा। ऐसे आपको ये परसेंटेज वाला मेथड समझ में आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे, यानी कि सवाल नंबर आठ पे। तो देखिए सवाल नंबर आठ है कि तीन सौ का बीस प्रतिशत का पच्चीस प्रतिशत क्या है। चलिए देखते हैं इसे सॉल्व करके किस तरह से सॉल्व होते हैं। तो देखिए आसानी से हो जाएंगे, तीन सौ है का बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत का मतलब आप जानते हैं कि एक बटा पाँच, पच्चीस प्रतिशत एक बटा चार, पाँच चौके बीस, तो जीरो से जीरो चले गए, दो बार में पंद्रह सौ काटेंगे तो कितना आएंगे पंद्रह। तो यहाँ पे हमारा आंसर कितना आ गया पंद्रह। तो बहुत ही आसान सा सवाल था। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे, यानी सवाल नंबर नाइन पे। देखिए अगला सवाल नंबर है नाइन, किस संख्या का पच्चीस परसेंट छत्तीस के बराबर होगा। किस संख्या का पच्चीस प्रतिशत किसके बराबर है, छत्तीस के बराबर। चलिए देखते हैं। तो देखिए क्या दिया, पच्चीस प्रतिशत, तो आप सभी जानते हैं कि पच्चीस प्रतिशत का मान कितना होता है, कि ये होता है आपका एक बटा चार। पच्चीस प्रतिशत यानी कि ऊपर वाला दिया है, तो ऊपर वाला जो दिया है पच्चीस प्रतिशत वो दिया है छत्तीस, यानी कि एक मान का मान दिया है छत्तीस। कुल संख्या कितनी है, चार है, तो छत्तीस का चार गुना कितना होता है, तो छः चौक चौबीस के चार, चार तिया बारह और दो चौदह, कितने हो जाते हैं एक सौ चौवालीस। तो किसी संख्या का पच्चीस परसेंट यदि छत्तीस है तो वह संख्या कितनी होगी, तो वह संख्या आपकी एक सौ चौवालीस होगी। ये हो गया आपका सवाल नंबर नौ का आंसर। तो चलिए देखते हैं अपने अगले आंसर यानी कि सवाल नंबर दस को। चलिए आपका अगला सवाल है, यदि एक संख्या का बीस प्रतिशत दो सौ चालीस है तब वह संख्या का एक सौ बीस प्रतिशत क्या होगा। देखिए क्या दिया गया, बीस प्रतिशत का मान दिया गया है आपका जो है वह दो सौ चालीस है, तो बीस प्रतिशत का मान हो गया आपका दो सौ चालीस। तो बताइए एक प्रतिशत का मान कितना हो जाएगा, तो बोलिएगा सर एक प्रतिशत का मान बारह हो जाएगा। तो बताओ एक सौ प्रतिशत का मान कितना हो जाएगा, तो सॉरी एक सौ नहीं हमसे पूछा गया एक सौ बीस प्रतिशत। तो बताओ एक सौ बीस प्रतिशत का मान क्या हो जाएगा, तो बारह को एक सौ बीस से गुना करेंगे तो बारह बारह एक सौ चौवालीस और एक जीरो कितने हो गए, तो चौदह सौ चालीस हो जाएंगे आपके यहाँ पे सवाल नंबर दस के आंसर। तो मुझे लगता है कि आप यार अच्छे से समझ रहे होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल यानी कि सवाल नंबर ग्यारह पे। सवाल नंबर ग्यारह आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इकचालीस पूर्णांक तीन बटा सत्रह प्रतिशत किसके बराबर होगा। तो देखिए, तो इसमें हमें क्या करने होते हैं, तो देखिए हर एक के परसेंटेज हम याद नहीं कर सकते, इसलिए हमें निकालने की इसकी विधि को भी ज्ञात करना अच्छा होता है। तो क्या करेंगे, तो हमें दिए गए हैं कि इकचालीस पूर्णांक तीन बटा सत्रह का निकालना है, ठीक है। चलिए तो फिर अब क्या करेंगे, आप गुना करेंगे, सत्रह को एक से गुना सत्तर एक कम सत्रह और तीन हो गए आपके बीस, बीस के जीरो, हाथ में कितने बचे, दो बचे। फिर सत्रह को चार से गुना करेंगे, सत्तर चौके अड़सठ और हाथ में था दो, कितना हो गया अड़सठ और दो सत्तर, तो ये हो गए आपके सात सौ, नीचे में है आपका सत्रह, ठीक है। देखिए हमें इसको भिन्न में बदलना है, और तो आपको पता है कि यहाँ पे प्रतिशत था, तो प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा एक सौ, तो यहाँ पे कितने हो जाएंगे एक बटा एक सौ, तो एक जीरो से एक जीरो, फिर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाए, तो ऊपर में कितने बच गए सात, नीचे सत्रह, तो इसका आंसर क्या हो गया सात बटा सत्रह यहाँ पे हो गया आपका इसका आंसर। तो इसका जो सही आंसर होगा वह कितना होगा सात बटे सत्रह। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल पे, यानी कि सवाल नंबर बारह पे। सवाल नंबर बारह में दिया गया है कि यदि x का 125 परसेंट एक सौ है तब x का मान क्या होगा। तो देखिए जो हमें दिया गया उसे पहले लिख लेते हैं, 125 प्रतिशत दिया गया है। देखिए यहाँ पे पहले बताइए कि 25 प्रतिशत का मान कितना होता है। तो आप सभी बोलेगा सर 25 प्रतिशत का मान होता है एक बटा चार। और देखिए इसमें 125 किया है तो आपको इसमें एक जोड़ देना है। क्या करना है, एक जोड़ देना है। तो यदि इसमें हम एक जोड़ दें तो कितना हो जाएगा हमारा पाँच बटे चार, ठीक है। या फिर 125 प्रतिशत का मतलब है कि इसमें 100 जोड़ दिया गया, तो ये नीचे वाला 100 इसमें एक जोड़ दीजिए कितना हो गया चार और एक पाँच, तो पाँच बटे चार। तो 125 प्रतिशत का मान हो गया कि पाँच बटे चार है, ठीक है। तो 125 प्रतिशत दिया गया मानी पाँच का वैल्यू आपको दिया गया है 100 है। तो बताइए पाँच का वैल्यू यदि 100 है तो एक का मान कितना हो जाएगा, तो एक का मान हो जाएगा आपका 20। क्योंकि यूनिट निकालने के लिए बताएं क्या करना है, इसको पाँच से डिवाइड करना है, तो बीस पंचे सौ, तो एक का मान हो गया आपका बीस। तो चार के मान आपके कितने हो जाएंगे, तो बीस चौके अस्सी, तो चार का मान हो गया आपका अस्सी, यानी कि वह संख्या कितनी हो गई, तो वह संख्या हो जाएगी अस्सी। चलिए इसे एक बार और अच्छे से समझिए। देखिए 125 प्रतिशत आपको बोला गया है, तो 125 प्रतिशत यानी क्या है, एक सौ प्लस पच्चीस, तो एक सौ का मतलब तो एक होता है, पच्चीस का मतलब एक बटा चार होता है, यहाँ तो आप सभी जानते हैं। तो इसे जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पाँच बटे चार हो जाएंगे, यानी कि 125 प्रतिशत का आने का मतलब है पाँच बटे चार, यानी कि यदि कोई चीज़ पाँच चार है तो इसका एक सौ पच्चीस प्रतिशत होगा पाँच। तो हमें एक सौ पच्चीस प्रतिशत का मान दिया गया था कि एक सौ, तो मैंने पाँच के बराबर क्या कर दिया यहाँ पे एक सौ कर दिया। तो हमने जब पाँच बराबर एक सौ कर दिया तो एक बराबर हमारे कितने आ जाएंगे, तो एक सौ को पाँच से भाग दे दिया, हमारे बीस आ गए। तो फिर हमें मूल संख्या क्या था, चार था, तो चार बराबर कितने हो गए, तो अस्सी हो गए। तो चार बराबर यहाँ पे हो गया अस्सी, तो यही हो गया जाएगा आपका आंसर एट्टी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे। तो हमारा जो अगला सवाल है वो सवाल नंबर तेरह है कि यदि x माइनस वाई का पचास प्रतिशत x प्लस वाई का तीस प्रतिशत है, तब y x का कितना प्रतिशत होगा। तो यानी कि आपको y x का कितना प्रतिशत होगा, इसका कहने का क्या मतलब है कि आपको y बटा x का प्रतिशत निकालना है, यानी आपको यह निकालना है, ठीक है। तो चलिए पहले हम y बटे x निकाल लेते हैं। तो जब कि हमें दिया गया, पहले हम उसे लिख लेते हैं क्या दिया गया है। तो दिया गया है कि x माइनस वाई का पचास प्रतिशत बराबर है x प्लस वाई के बीस प्रतिशत के। तो देखिए मैंने क्या बताया कि यहाँ पे दो से जीरो कट जाएंगे, पाँच है तो पाँच सबसे गुना कर दीजिए, कितने हो जाएंगे पाँच एक्स माइनस पाँच वाई, इधर कितने हैं दो हैं, तो दो एक्स प्लस दो वाई। तो देखिए y इधर माइनस में तो y को उधर ले जाइए, x को इधर ले आइए।
तो कितने हो जाएंगे, पाँच और में दो चले जाएंगे तो तीन एक्स, ठीक है। इधर आपके कितने हो गए, पाँच और दो सात वाई हो गए। हमें वाई बाय एक्स रखने हैं, ठीक है। तो चलिए वाई बाय एक्स को निकालते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा वाई बाय एक्स होगा, तो देखिए इधर तीन तो पहले से था, इधर सात एक बार और आ जाएगा, यानी कि तीन बटा सात हो गए। अब हमें चूंकि निकालना है इसका गुने एक सौ, यही प्रतिशत होगा, तो गुने एक सौ हम यहाँ पे कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे कितने आ गए, तो यह जो यहाँ पे आवे तो कितना आ गया, तीन बटा सात गुने एक सौ। आप इसको बदल दीजिएगा तो यही जो वैल्यू होगा वही आपका प्रतिशत में वैल्यू होगा, ठीक है, ओके। लेकिन देखिए यहाँ पे जो मैंने सवाल लिया था थोड़ा मिस्टेक हो गया, वह यह है कि यहाँ पे तीस प्रतिशत दिया गया था, मैंने यहाँ पे बीस प्रतिशत ले लिया, इसलिए इसे फिर से बनाते हैं। तो क्या हो जाएगा, तो x माइनस वाई का आपको पचास प्रतिशत दिया गया है, यह बराबर है x प्लस वाई के तीस प्रतिशत के, ठीक है। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो आपके कट गए, तो पाँच से गुना कीजिएगा तो ये हो जाएंगे पाँच एक्स माइनस पाँच वाई बराबर हो जाएंगे तीन एक्स प्लस तीन वाई। तो पाँच है इधर तीन आ जाएंगे, कितना हो जाएगा दो एक्स हो गया। इधर आपके कितने हो गए, तो पाँच और तीन आठ वाई। हमें वाई बाय एक्स निकालने हैं, तो वाई बाय एक्स, तो वाई बाय एक्स का मान क्या हो जाएगा, तो देखिए इधर दो तो आपके पहले से हैं, इधर से आठ आ गया, और गुने हमें एक सौ करने क्योंकि प्रतिशत निकालना है तो गुने एक सौ करेंगे। तो इससे काटिएगा तो आपके चार बार में कटे और चार से एक सौ कटते हैं आपके पच्चीस बार में। तो y बटा x गुने एक सौ जो हुआ वह कितना आ गया, पच्चीस प्रतिशत। तो यहाँ पे कितने प्रतिशत हो गए आपके आंसर, पच्चीस प्रतिशत। तो इस प्रकार के सवाल को आप इसी तरह से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे, यानी सवाल नंबर चौदह पे। चलिए सवाल नंबर चौदह है कि यदि एक संख्या में चौंसठ जोड़ने पर यह स्वयं ही एक सौ संतावन दशमलव एक सात प्रतिशत हो जाती है तब संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए सवाल को पढ़ने के बाद बहुत कोई लगेगा कि सर ये सवाल बनाना थोड़ा टफ लग रहा है, नहीं तो देखिए मैं यहाँ पे बताता हूँ, वैसे इतना आसान से बताऊंगा कि इसके बाद आप इस सवाल को बहुत ही आसानी से कम समय में बना पाइएगा। देखिए कैसे, तो सबसे पहले जो मैंने बताया है कि आपको जो दे सबसे पहले आप उसका रेशियो पता कीजिए। तो आप लोग बोलिए सर ये एक सौ संतावन पूर्णांक एक बटा सात प्रतिशत जो है इसका रेशियो तो थोड़ा लगता है बड़ा होगा। तो चलिए मैं बताता हूँ कि आपको इसका रेशियो कैसे निकालना है। देखिए इसे मैं लिख सकता हूँ क्या, एक सौ प्रतिशत प्लस संतावन पूर्णांक एक बटा सात प्रतिशत। बोलेगा हाँ सर लिख सकते हैं। अच्छा बताओ एक सौ प्रतिशत का मान क्या होता है? तो इसका मान आपका एक होता है। एक सौ प्रतिशत का मान होता है हमारा एक। अब चलिए इसे सॉल्व करते हैं। सात सत्ते उनचास, उनचास में एक जोड़िएगा तो पचास, पचास के हो गए आपके जीरो, सात पच्चे पैंतीस, हाथ में था पाँच, तो पैंतीस और पाँच हो गए आपके चालीस, बटे नीचे है आपके सात, और प्रतिशत का मान तो पता है एक बटा एक सौ होता है, तो एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट गए, तो कितने हो गए आपके चार बटे सात प्लस एक, तो जब इसे लेगिएगा कितने हो जाएंगे सात चार ग्यारह बटा सात, यानी कि एक सौ संतावन पूर्णांक एक बटा सात जो है वह कितना है सात बटा ग्यारह। इसका मतलब क्या है कि हमारा सात जो है वो रियल संख्या है और जो ग्यारह है वो हमारा क्या है बढ़ा हुआ संख्या है, मतलब कि संख्या हमारा सात से बढ़कर कितना हो गया ग्यारह हो गया। तो हमारी जो संख्या है वो सात से बढ़कर ग्यारह हो गई। तो चलो अब बताओ कि संख्या कितना बढ़ा, तो बोलेगा सर सात और चार ग्यारह बढ़ा। कितना बढ़ा संख्या आपका? चार बढ़ा है। तो बताओ जो हमें सवाल में दिया गया है कि आपका जो संख्या है वह कितना बढ़ा है, तो आपका संख्या को चौंसठ बढ़ाया गया है, यानी कि यहाँ पे जो चार है वो आपके किसके बराबर है, तो बोलेगा सर यहाँ पे जो चार है वो हमारे चौंसठ के बराबर है। ठीक है, तो ठीक है चार यूनिट तो हमारा निकल गया। तो बताओ एक यूनिट का मान क्या होगा, तो बोलेगा सर चौंसठ को चार से भाग देंगे, तो चार एकम चार, छः चौके चौबीस, तो कितने हो गए सोलह हो गए। एक का मान आ गया आपका सोलह। अब बताओ कि हमारी जो संख्या थी वह कितनी थी, तो बोलेगा सर संख्या तो हमारा सात आया था, यानी कि हमें किसका मान निकालना है, सात का मान निकालना है। तो सात का मान कितना हो जाएगा, तो इसे सात से गुना करेंगे, तो सोलह को सात से गुना कीजिए कितने होंगे, कितने होंगे, तो सोलह सत्ते बरियोत्तल से एक सौ बारह हो गए। तो यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा एक सौ बारह। देखिए कितनी आसानी से और कितना कम जगह में यह सवाल आसानी से बन गया। देखिए जब आप यह प्रोसेस अच्छा से सीख जाइएगा तो मैंने यहाँ पे जो दो स्टेप किए हैं यह और यह स्टेप वो आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ इन्हीं दो स्टेप्स में इतने इस जगह में आप आंसर इसका आराम से दे सकते हैं, इतना समय में दे सकते हैं। लेकिन बशर्ते आपको क्या होना चाहिए, इस मेथड का अच्छे से प्रैक्टिस होना चाहिए। और प्रैक्टिस कैसे होगा, तो आप हमारे वीडियो को लगातार देखते रहें, आपका प्रैक्टिस खुद ब खुद हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल पे। तो हमारा जो अगला सवाल है यानी कि सवाल नंबर पंद्रह, वो आपको आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि यदि एक संख्या में 930 जोड़ने पर यह समय स्वयं की एक सौ चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्रतिशत हो जाती है, तब मूल संख्या ज्ञात करो। तो क्या बोला कि यदि किसी संख्या में 930 जोड़ देते हैं तो यह संख्या क्या हो जाती है, स्वयं का चार सौ चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्रतिशत। तो हमें मूल संख्या ज्ञात करना है। तो देखिए यह मेथड भी सेम उसी मेथड जैसा है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले चार सौ चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ का अनुपात ज्ञात करना है, भिन्न ज्ञात करना है। तो कितना है, चार सौ चौवालीस पूर्णांक चार बटे नौ प्रतिशत। तो मैंने क्या बोला कि जो है चार सौ है तो इससे क्या कीजिए, चार सौ का अलग कर दीजिए, ये कितने हो गए चार सौ प्रतिशत प्लस यहाँ पे आपके बच गए चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्रतिशत। ठीक है, तो चलिए अब इसका भिन्न निकालते हैं, क्या हो जाएंगे। तो जब अब चार सौ है तो चार सौ प्रतिशत की जगह पे कितना आ जाएगा, तो एक बटा एक सौ आ गए। ठीक है, अब इसे गुना कीजिए, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस और चार कितने हो जाते हैं चालीस, हाथ में कितने बचे चार, नौ चौके छत्तीस और हाथ में था चार, कितने हो गए चालीस, तो चार सौ हो गए। नीचे हैं आपके नौ गुने, क्योंकि प्रतिशत है तो बटे एक सौ, तो एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट गए। यहाँ पे भी दो जीरो से दो जीरो कट गए, यहाँ कितने बचे आपके, तो यहाँ पे आपके बच गए चार। ठीक है, यहाँ पे है बीच में प्लस एक बटा हो गया आपका नौ। ठीक है, तो कितने हो जाएंगे, नौ चौक छत्तीस प्लस एक सैंतीस, तो ये आ गया आपका सैंतीस बटा नौ। ठीक है, चलिए बताइए इसमें जो सैंतीस है वो क्या होगा। तो क्या दिया था सवाल एक बार वो पढ़ लीजिए आप। नौ सौ तीस जोड़ने पर यह स्वयं की चार सौ चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्रतिशत हो जाती है। तो कितना जोड़ने पे, तो नौ सौ तीस जोड़ने पे। तो इसमें से ही जोड़ा गया, मूल संख्या में जोड़ा गया है, तो मूल संख्या में कितना जोड़ा गया पता कीजिए। तो इसमें से इसको हमें घटाना है तो कितने आ जाएंगे, तो सत्रह में जब नौ घटाइएगा तो आपके कितने बचेंगे आठ, और जब दो यहाँ पे हो जाएंगे कितने हो जाएंगे अट्ठाईस। क्या हो गया अट्ठाईस, मतलब कि इसमें यदि मैं जोड़ दूँ अट्ठाईस तो ये हो गया हमारा सैंतीस, और सैंतीस का मान तो चार सौ चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ था। तो ये हमने इसमें जोड़ा कितना अट्ठाईस, और यहाँ पे कितना बोला गया जोड़ा गया है, तो यहाँ पे बोला गया कि नौ सौ तीस जोड़ा गया है, यानी कि जो हमारा अट्ठाईस है तो अट्ठाईस का मान हो गया आपका नौ सौ तीस। तो अट्ठाईस का मान हो गया आपका नौ सौ तीस। हमें निकालने क्या है, तो हमें निकालने हैं कि आपके जो नीचे हैं यानी नौ हैं, तो नौ का मान आपका क्या होगा। ठीक है, लेकिन देखिए यहाँ पे एक मिस्टेक हो गया था कि यहाँ पे चार था तो यहाँ पे आपके हो गया चालीस बटे नौ। ठीक है, तो चालीस बटे नौ हो गया, तो कितना बढ़ा है वो देखिए पहले आप। तो नौ से कोई चीज़ बढ़ के आपका हो गया चालीस, यानी कि वह कितना बढ़ा, तो यह आपके कितना बढ़ा, तो आपका थर्टी वन, कितना बढ़ा थर्टी वन बढ़ा। तो थर्टी वन का मान दिया था कि नौ सौ तीस है। ठीक है, तो बताइए एक का मान कितना हो जाएगा, तो एक का मान हो जाएगा, तीन बार में जाएंगे तो एक का मान हो गया आपका तीस। तो हमारी संख्या कितनी है, हमारी संख्या नौ है, तो यानी कि हमें नौ का मान निकालना था। नौ का मान कितना हो जाएगा, तो नौ तिया सत्ताईस, यानी कि दो सौ सत्तर हो जाएंगे आपके नौ के मान। तो नौ का जो वैल्यू हो जाएगा वो आपका कितना हो जाएगा, तो वह आपका हो जाएगा दो सौ सत्तर।
ठीक है, तो मुझे आशा है कि आपको यह सवाल समझ में आया होगा। तो एक बार और देख लीजिए क्या दिया था, चार सौ चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्रतिशत दिया था। इसे मैंने चार सौ प्रतिशत प्लस चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्रतिशत लिख दिया। चार सौ प्रतिशत का मान आपका चार आ गया और चौवालीस पूर्णांक चार बटा नौ प्रतिशत का जब मैंने मान निकाला तो चार बटे नौ आ गया। तो जब मैंने इसे सॉल्व किया तो नौ चौके छत्तीस और चार चालीस, तो चालीस बटे नौ आ गई। तो बोला दिया था जोड़ने के लिए, इसमें कितना जोड़ा गया तो इकतीस जोड़ा गया है और हमको बोला था जो जोड़ा गया वह संख्या हमारी नौ सौ तीस है, तो इकतीस बराबर नौ सौ तीस हो गई। तो एक का मान आपका तीस हो गया तो नौ का मान आपका दो सौ सत्तर हो गया। ठीक है, तो चलिए इसी प्रकार के अब हम अगले सवाल को देखते हैं। चलिए तो देखते हैं अब सवाल नंबर सोलह क्या दिया है कि चावल की कीमत में छः रुपये प्रति किलोग्राम से बढ़कर सात दशमलव पाँच जीरो प्रति किलोग्राम हो गई। यदि खर्च न बढ़े तब खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी। तो यही आपको बोला गया है कि यदि खर्च ना बढ़े तो खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी। तो चलिए आज मैंने एक टाइप का सवाल बना लिया, तो कल मैं इस टाइप के सवाल को आपको बताऊंगा। इस टाइप के जितने भी सवाल हैं उसे मैं कल के वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा। तो आज का वीडियो मैं यहीं तक रखता हूं, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं, लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ प्लीज़ एंड प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, तथा इसे अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।